हे व्हाट्सअप गाइस, कैसे आप सभी लोग? Welcome to five Express. तो गाइस आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूं 2024 में रिलीज होने वाली दुनिया की पांच ऐसी खतरनाक एक्शन मूवीज के बारे में जिन्हें आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करना चाहिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। नंबर वन पर जो मूवी है वो है फ्यूरियोसा अ मैड मैक्स सागा। यह एक अपकमिंग एक्शन एडवेंचर फिल्म है जो जॉर्ज मिलर द्वारा निर्देशित है। यह मूवी साल 2015 में रिलीज हुई मैड मैक्स फ्यूरी रोड का प्रीक्वल है, जिसका ट्रेलर हाल ही में रिलीज हुआ है, जिसमें यह दिखाया गया है कि कैसे फ्यूरियोसा का अपहरण वॉरलॉर्ड डिमेंटस नामक एक व्यक्ति द्वारा किया गया था। इस फिल्म में फ्यूरी रोड के खलनायक इमोर्टन जो भी नजर आने वाले हैं, जिसमें मुख्य किरदार चार्लिस थेरोन ने निभाया था। वहीं अब फ्यूरियोसा और मैड मैक्स सागा में फ्यूरियोसा की आगे की कहानी को दिखाया जाएगा। ट्रेलर की शुरुआत गोलियों की गूंज के साथ होती है और बैकग्राउंड में एक महिला की आवाज़ आती है। महिला कहती है, आपको जो भी करना है, चाहे इसमें कितना भी समय लगे, मुझे वादा करें कि आप अपने घर का रास्ता ढूंढ लेंगे। फिर फ्यूरियोसा उर्फ आन्या को स्क्रीन पर दिखाया जाता है, जो रेगिस्तान में खोई हुई दिखाई देती है। वीडियो में उनके चेहरे पर कीचड़ लगा होता है। वीडियो में दिखाया जाता है कि 45 साल बाद फ्यूरियोसा को उसके परिवार से दूर ले जाया गया है और फ्यूरियोसा अब अपने घर लौटने में कोई कसर नहीं छोड़ने वाली है। तो गाइस आगे के इस डेंजरस सफर के लिए आपको मूवी जरूर देखनी होगी। तो चलते हैं नंबर टू की तरफ। नंबर टू पर जो मूवी है वो है road house. Road house एक अपकमिंग एक्शन थ्रिलर फिल्म है जिसका निर्देशन डॉग लीमन द्वारा किया गया है। यह road house यह फिल्म road house 1989 की फिल्म का रीमेक है। road house मूवी 2024 की one of the best movie होने वाली है। अगर मूवी की स्टोरी की बात करें तो मूवी बेस्ड है फ्लोरिडा की इसकी एक बार road house की, जहां एक दिन अचानक से कुछ लोग उस बार में प्रॉब्लम क्रिएट करने लगते हैं और इसे ठीक करने के लिए उस बार के ओनर एक बाउंसर को हायर करती है जो एक एक्स यूएफसी फाइटर होता है। तो गाइज ये मूवी इसलिए भी खास होने वाली है क्योंकि इस फिल्म में आपको देखने को मिलने वाले हैं यूएफसी फाइटर कॉनर मैकग्रेगर, जो हॉलीवुड में अपना पहला डेब्यू करने जा रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप लोगों ने ट्रेलर में देखा ही होगा कि भाई इन्होंने क्या एक्टिंग करी है, उसे देखकर तो ऐसा लग रहा है कि यह मूवी बॉक्स ऑफिस पर बवाल मचा देगी। तो गाइज आगे के इस जबरदस्त एक्शन के लिए आपको मूवी जरूर देखनी चाहिए और गाइज इस मूवी को मैं भी जरूर देखूंगा। तो चलते हैं नंबर थर्ड की तरफ। नंबर थर्ड पर जो मूवी है वो है shogun, जो एक हिस्टोरिकल एक्शन ड्रामा सीरीज है जो फेब 2024 में डिज्नी प्लस पर रिलीज होने वाली है। हाल ही में इसका ट्रेलर रिलीज हुआ है जिसमें दिखाया गया है कि shogun अलग अलग दुनिया के दो महत्वाकांक्षी पुरुषों और एक रहस्यमयी महिला समुराई की टक्कर का अनुसरण करता है। shogun वास्तविक घटना और इतिहास का एक काल्पनिक संस्करण है। इस मूवी के तीन मेन कैरेक्टर है, जिसमें नंबर वन पर जॉन ब्लैकथॉर्न है, जो कि एक जोखिम लेने वाला अंग्रेजी नाविक है जो जापान के जहाज बर्बाद कर देता है, एक ऐसी भूमि जिसकी अपरिचित संस्कृति अतः उसे फिर से परिभाषित करेगी। नंबर टू पर जो कैरेक्टर है वो है लॉर्ड तोरानागा, एक चतुर शक्तिशाली डेमियो अपने ही खतरनाक राजनीतिक दुश्मनों के साथ मतभेद में उलझा हुआ दिखाई दे रहा है। नंबर थर्ड पर जो मेन कैरेक्टर है वो है लेडी मेरिको, जो एक अमूल कौशल वाली लेकिन अपमानजनक पारिवारिक संबंधों वाली महिला, जिसे अपना मूल्य और निष्ठा साबित करनी होगी। तो गाइस आगे के इस हिस्टोरिकल ड्रामे को जानने के लिए आप लोगों को ये सीरीज जरूर देखनी चाहिए। नंबर फोर पर जो मूवी है वो है गोस्ट बस्टर्स फ्रोजन एम्पायर। यह एक, यह एक अपकमिंग एक्शन कॉमेडी फिल्म है जो गिल कैनन द्वारा निर्देशित है। यह गोस्ट बस्टर्स आफ्टर लाइफ 2021 की अगली कड़ी है।
गोस्टबस्टर्स फ्रोजन एम्पायर में स्पेंगलर परिवार एक शीर्ष गुप्त अनुसंधान प्रयोगशाला में मूल गोस्टबस्टर्स के साथ सहयोग करते हुए प्रतिष्ठित न्यूयॉर्क सिटी फायर हाउस में लौटता है, जहां जहां एक प्राचीन कलाकृति की खोज के दौरान एक बुरी शक्ति उजागर होती है जो पुराने और नए गोस्टबस्टर्स को एकजुट होने, अपने घर की रक्षा करने और दूसरे हिमयुग में लौटने के लिए मजबूर करती है। तो गाइस इस एक्शन थ्रिलर के लिए आपको ये मूवी जरूर देखनी चाहिए। नंबर फाइव पर जो मूवी है वो है अवतार द लास्ट एयरबेंडर, जो एक एडवेंचर फैंटेसी मूवी है जिसका ट्रेलर हाल ही में रिलीज हुआ है। एक एशियाई युद्धग्रस्त दुनिया पर आधारित, जहां कुछ लोग चार शास्त्रीय तत्वों में से एक को झुका सकते हैं, जल, पृथ्वी, अग्नि और वायु। ट्रेलर में दिखाया गया है कि आंग एक अवतार है जो सभी तत्वों को झुकाने में सक्षम है और फायर नेशन से दुनिया में शांति लाने शांति लाना उसके भाग्य में लिखा है, जिसके लिए वह अपने नए साथियों कटारा और सोक्का के साथ आंग तत्वों पर महारत हासिल करने के लिए एक लंबे और डेंजरस सफर के लिए निकलता है, जबकि निर्वासित फायर नेशन राजकुमार जुको उसका पीछा करता है, जो अवतार पर कब्जा कर अपना सम्मान वापस हासिल करना चाहता है। तो गाइज अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ गाइज हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।